Hello students, class 11 physics का units and measurement chapter का बच्चों फर्स्ट DPP रिलीज कर रहा हूं, तो आप इसको कैसे एक्सेस कर सकते हैं वेबसाइट के थ्रू Physics Linx का, physicslinx.com। तो जैसे ही आप इसको विजिट करोगे ये लेआउट आपके सामने खुलेगा। यहाँ पर डायरेक्ट आप class 11 physics पे क्लिक करने के बाद भी रिडायरेक्ट हो सकते हैं बच्चों, या एक ऑप्शन यहाँ पर भी है class 11 physics. तो जो जो चैप्टर्स मैं पढ़ाते जा रहा हूँ सिस्टमेटिकली यहाँ पर आपको उसको मिलते चला जाएगा। तो बेसिक मैथमेटिक्स फॉर फिजिक्स सारे लेक्चर्स यहाँ पर लिंक लगा हुआ है, आप उसको यूट्यूब पर डायरेक्ट यहाँ देख भी सकते हो और डीपीपीज भी है। फिर हम लोग units and measurement जैसे इस पर क्लिक करेंगे units and measurement पे, तो ये पूरा चैप्टर्स का जो लिंक है बच्चों वो खुल जाएगा। जैसे लेक्चर वन हो गया, लेक्चर वन को अगर देखना हो तो वॉच ऑन यूट्यूब डायरेक्ट इस पर क्लिक करने के बाद यूट्यूब पर वीडियो देख सकते हैं। तो लेक्चर वन हो गया, लेक्चर टू, उसके बाद आता है लेक्चर थ्री। फिर जैसे देखते चले जाओगे आपको यहाँ पर नीचे मिल जाएगा DPP वन, क्योंकि थोड़ा सा नया है, है ना, यूज टू होना बहुत जरूरी है कि भाई DPP कहाँ है, बहुत सारे बच्चे एक्सेस नहीं कर पा रहे थे, इसलिए थोड़ा सा मैं लेआउट बताया आप लोग को डिटेल में। DPP वन पर क्लिक करने के बाद इसका Pdf ओपन हो जाएगा, जिसको कि आप एक्सेस कर सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये DPP जो है बच्चों देखिए पूरा ए टू जेड इंफॉर्मेशन इसके अंदर है कि टॉपिक्स इंक्लूडेड ये, यानी ये तीनों लेक्चर पर बेस्ड है, ये तीनों लेक्चर पहले देख लीजिए, सारे कॉन्सेप्ट, सारे ट्रिक्स, सारे फॉर्मूलाज जो भी है सब कुछ याद हो जाए, बढ़िया से कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, फिर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए, बहुत अच्छे तरीके से आप बना पाएंगे। तो इसमें टोटल 16 क्वेश्चंस मैंने डाले हैं। तो ये हो गया सिग्निफिकेंट फिगर्स, सारे चीज़ पर बेस्ड है बच्चों, जो भी है उसके अंदर टॉपिक पढ़ाया हुआ है। तो 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, तो टोटल क्वेश्चंस के बाद यहाँ पर आंसर की भी प्रोवाइडेड है। तो एज ए टेस्ट के रूप में बच्चों आप इसको सॉल्व कर सकते हैं कि हाँ टोटल 16 क्वेश्चंस आपने सॉल्व किया, कितना आपका करेक्ट हुआ, क्या नहीं हुआ। कल मैं आपको इसका वीडियो सॉल्यूशन लाऊंगा। हर दिन बच्चों ऐसा ही चलेगा, जिस दिन डीपी रिलीज करूंगा उसका नेक्स्ट डे वीडियो सॉल्यूशन आएगा उसका। इससे रिलेटेड जो है सारा इन्फॉर्मेशन मैं टेलीग्राम चैनल पर डालता हूं, तो आप टेलीग्राम चैनल का नीचे लिंक लगा हुआ है, आप उसको विजिट करिए टाइमिंग को लेकर कि कौन सा डीपी रिलीज हो रहा है, किसका सॉल्यूशन आ रहा है, ताकि आपको कोई डाउट्स ना हो। और बच्चों एज ए टेस्ट के तौर पे आप जब इसको सॉल्व करोगे, वीडियो सॉल्यूशन देखने के बाद वहां पर आप बताना कि टोटल 16 क्वेश्चंस में आप कितना सॉल्व कर पाए थे सेल्फ। ये बहुत जरूरी है, उससे पता चलता है कि हाँ लेक्चर जो मैंने देखा और उस पर बेस्ट क्वेश्चन था, तो क्या पूरे अच्छे तरह से सब चीज़ समझ में आया या नहीं आया। फिर वीडियो सॉल्यूशन में तो ऑटोमेटिक वेरीफाई हो ही जाएगा। तो इस तरह से आप पढ़ाई करते रहिए। अच्छा, कोई डाउट्स हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ लीजिएगा। Thank you.